जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, मैं praveen शर्मा आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, आज के वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं CUBE ROOT कैसे निकाला जाता है। CUBE ROOT, बहुत सारे बच्चों का कमेंट आ रहा था कि सर CUBE ROOT निकालने में बहुत ज़्यादा परेशानी आ रही है, CUBE ROOT कैसे निकालते हैं, कोई शॉर्टकट तरीका बताइए। तो आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं CUBE ROOT निकालने का सबसे शॉर्टकट तरीका कि एक सेकंड के अंदर आप CUBE ROOT कैसे निकालेंगे वो आपको जानना है। और मेरे प्यारे बच्चों, जो भी चैनल पर नया बच्चा जुड़ा हुआ है, चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, जिससे कि आपको आने वाली वीडियोस भी आपको मिलती रहेंगी। और एक बार वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं CUBE ROOT। CUBE ROOT क्या होता है, तो आप देख रहे हैं ये जो सिंबल पीछे लगा हुआ है ये हमारा CUBE ROOT का सिंबल है। इस तरीके का जो सिंबल होता है ये CUBE ROOT का सिंबल होता है। क्लियर है? जैसे आपने देखा ये जो सिंबल आप देखते हैं, ये, ये जो सिंबल मैंने बनाया है ये CUBE ROOT का सिंबल है। कैसे निकाला जाता है CUBE ROOT, जल्दी से देखेंगे, फास्ट देखेंगे, और आज के बाद आपका कभी भी CUBE ROOT गलत नहीं होगा, ध्यान दीजिएगा। CUBE ROOT मतलब घनमूल। अगर घनमूल की बात की जाए तो मैंने जैसा बताया कि घनमूल का जो सिंबल होता है वो कुछ इस तरीके का होता है। ये हमारे घनमूल का सिंबल है। और घनमूल निकालना बहुत आसान है। जैसे छोटी छोटी कोई संख्या लिखी, जैसे आपसे पूछा जाए कि सर बताइए आठ का घनमूल कितना होगा, तो आप बड़ी आसानी से बता देंगे आठ का घनमूल दो होगा। मतलब घनमूल के अंदर कोई नंबर अगर तीन बार आता है, जैसे आठ को हम लोग खोलेंगे, आठ को जब हम तोड़ेंगे तो दो इंटू दो इंटू दो आता है। और कोई भी संख्या अगर तीन बार आती है तो एक बार कहाँ निकल जाती है, बाहर निकल जाती है। तो आप देखेंगे आठ का घनमूल कितना आएगा, दो आएगा। छोटी संख्या थी, हमें याद था। मुझे आपको बताना है कि अगर बड़ी संख्या आपके सामने आएगी तो आप घनमूल कैसे निकालेंगे, समझिएगा। घनमूल निकालने के लिए जो कॉन्सेप्ट हम लोग यूज करने वाले हैं उस कॉन्सेप्ट का नाम है यूनिट डिजिट कॉन्सेप्ट, इकाई अंक कॉन्सेप्ट। इकाई अंक की सहायता से मैं आपको बताऊंगा कि घनमूल कैसे निकाला जाता है, समझिएगा। जैसे मैं आपसे बोलूं किसी भी संख्या के आखिरी में एक आता है, समझिएगा भाई सारे बच्चे, किसी भी संख्या के आखिरी में अगर एक आता है और ऐसी संख्या का अगर आप घन करेंगे, ऐसी संख्या का अगर आप क्यूब करेंगे तो आपके आखिरी में कितना आएगा, एक ही आएगा। अगर किसी संख्या के आखिरी में दो आता है और उसका अगर आप क्यूब करेंगे तो आपका आखिरी में कितना आएगा, आठ आएगा। अगर किसी भी संख्या के आखिरी में तीन आता है और उसका अगर क्यूब करेंगे तो तीन का क्यूब कितना होता है, सत्ताईस, तो आखिरी में कितना आ जाएगा मेरे प्यारे बच्चे, सेवन आ जाएगा। अगर किसी भी संख्या के आखिरी में चार आता है और उसका अगर आप क्यूब करेंगे तो चार का क्यूब होता है चौसठ, तो आखिरी में कितना आ जाएगा, चार आ जाएगा। किसी भी संख्या के आखिरी में पांच आता है, इसका क्यूब करेंगे तो पांच का क्यूब होता है एक सौ पच्चीस, तो पांच का क्यूब करने पर आखिरी में कितना आएगा मेरे प्यारे बच्चे, पांच आ जाएगा। ठीक है, जैसे आपने देखा छह का क्यूब होता है दो सौ सोलह, किसी भी संख्या के आखिरी में छह आएगा, उसका क्यूब करेंगे तो आखिरी में छह आ जाएगा। सात का क्यूब कितना होता है, तीन सौ तो किसी भी संख्या के आखिरी में सेवन आएगा तो उसका क्यूब करेंगे तो आखिरी में तीन आएगा। आठ का क्यूब होता है पांच सौ बारह, तो कभी भी किसी संख्या के आखिरी में आठ आता है और उसका अगर क्यूब करेंगे तो आखिरी में कितना आएगा, दो आ जाएगा। नौ का क्यूब करेंगे सात सौ उनतीस आता है, आखिरी में कितना आएगा, नौ आएगा। तो कभी भी किसी संख्या के आखिरी में एक दिखेगा तो घन करने पर लास्ट में एक ही आएगा, दो दिखेगा तो आठ आएगा, तीन के लिए सात, चार के लिए चार, पांच के लिए पांच, छह के लिए छह, सात के लिए तीन, आठ के लिए दो, नौ के लिए नौ आता है। मेरे प्यारे बच्चे, अगर इतना आप जानते हैं तो आपके लिए घनमूल निकालना बहुत आसान है। CUBE ROOT आप उंगलियों से निकाल सकते हैं, आप बिना पेन और कॉपी के भी घनमूल निकाल सकते हैं। देखिए कैसे का, जैसे कि आपको निकालना है सर इसका CUBE ROOT कितना आएगा, समझेंगे सभी लोग, एक एग्जाम्पल समझ लेंगे, कोई भी कोई भी आपका डाउट नहीं रहेगा। जैसे बोला जाए कि इसका घनमूल कितना होगा, इसका अगर घनमूल निकालना है तो आप देखेंगे यहाँ आखिरी में कितना दिया गया है। तो सबसे पहले घनमूल निकालने के लिए क्या देखना है, इकाई अंक देखना है। क्या देखना है, यूनिट डिजिट देखनी है, आखिरी का अंक देखना है। तो आखिरी अंक कितना है, छह। और आप मुझे बताइए छह जो आखिरी में आया है, ऐसी कौन सी संख्या है जिसका क्यूब करने पर आखिरी में छह आता है? तो आप देखेंगे अगर आखिरी में छह होगा, छह का क्यूब करने पर ही आखिरी में छह आता है। और कहीं छह दिख रहा है आपको? नहीं दिख रहा होगा। छह का क्यूब करेंगे तभी आखिरी में छह आएगा। तो आप क्या करेंगे, जैसे ही आपने आखिरी में छह देखा तो आप समझ गए कि छह का घन क्यूब करने पर ही छह आता है। छह देखकर आपने छह लिख दिया। इसके बाद पीछे के तीन अंक आपने हटा दिए। इसके बाद क्या किया, पीछे के तीनों अंकों को आपने हटा दिया। अब आपका क्या बचा हुआ है, अब आपका 97 बचा हुआ है। तो आप मुझे बताइए 97 जो है किसके क्यूब के बीच में आता है? 97 किसके क्यूब के बीच में आता है? तो आप जानते हैं मेरे प्यारे बच्चे कि चार की पावर तीन करते हैं तो सर चौसठ आता है, और पांच की पावर तीन करते हैं तो 125 आता है। तो 97 चार और पांच के क्यूब के बीच में आता है, तो इन दोनों में से हमेशा छोटा वाला लिया जाता है, तो छोटा वाला चार आ जाएगा और पीछे कितना लिखा है, छह। तो आप देखेंगे ये जो नंबर लिखा है ना 46 का अगर क्यूब करेंगे तब जाके 97336 आ जाएगा। तो इस संख्या का अगर CUBE ROOT निकालेंगे तो 46 आएगा। समझ पा रहे हैं? इधर आ जाइए, यहां आप देखेंगे इसका CUBE ROOT निकालना है तो आखिरी में कितना है, नौ। और आप देखेंगे किसका क्यूब करने पर आखिरी में नौ आता है मेरे प्यारे बच्चे, तो आप देखेंगे नौ कहां पर आ रहा है, तो आपने देखा नौ का क्यूब करने पर ही आखिरी में नौ आता है। तो नौ देखते ही आप समझ गए आखिरी में तो सर नौ आने वाला है। समझ पा रहे हैं? बहुत बढ़िया। पीछे के तीन अंक आपने हटा दिए, बिल्कुल हटा दिए, तो बचा क्या है, दो सौ पांच। दो सौ पांच किसके क्यूब के बीच में आएगा भाई? दो सौ पांच किसके क्यूब के बीच में आएगा? तो आपको पता है पांच का क्यूब होता है सर एक सौ पच्चीस, और छह का क्यूब मैंने जस्ट अभी भी लिखा है, आप ये सारे क्यूब याद कर लीजिएगा। छह का क्यूब क्या लिखा है मैंने? 216। तो छह का क्यूब सर 216 हो जाएगा। तो पांच और छह के बीच में आएगा तो छोटा वाला पांच है और पीछे कितना है? नाइन। तो आप देखेंगे ये जो है इसका अगर CUBE ROOT निकालेंगे तो कितना आएगा मेरे प्यारे बच्चे? 59 आ जाएगा। कर पाएंगे, बहुत बढ़िया। और आगे आइए, इसकी बात करते हैं। यहां आखिरी में छह आ रहा है तो आप समझ गए, छह देख के आप समझ जाएंगे छह का ही क्यूब करने पर आखिरी में छह आता है। पीछे के तीन अंक आपने हटा दिए। अब बचा है 438। तो बताइए 438 किसका क्यूब करूं कि उसके बीच में आ जाए? तो आप जानते हैं सेवन का क्यूब होता है सर 343 और आठ का क्यूब होता है सर 512। तो आप देखेंगे सेवन और एट के बीच में आएगा तो छोटा वाला नंबर लेना है सेवन और पीछे क्या है छह। तो आप देखेंगे ये 76 का क्यूब हो जाएगा। बहुत सिंपल है, बहुत आसानी से कर रहे हैं। यहाँ आखिरी में देखा सात। अब सात किसका क्यूब करने पर आखिरी में सात आता है? तो मैं बता चुका था तीन का क्यूब करने पर आखिरी में सात आता है। ध्यान दीजिएगा, तीन का क्यूब करेंगे तभी आखिरी में सात आएगा। तो जैसे ही आपने सात देखा तो आपके दिमाग में आ गया कि आखिरी में तो तीन ही आएगा सर। तो सेवन देख के आप बोल देंगे आखिरी में तीन आएगा। पीछे के तीन अंक हटा दिए। अब 804 बताइए किसके क्यूब के बीच में आएगा? तो आपको पता है नौ का क्यूब सात सौ उनतीस, दस का क्यूब एक हजार। तो आप देख रहे हैं नौ और दस के बीच में आएगा तो छोटा वाला नंबर नौ और पीछे थ्री आएगा। तो आप देखेंगे ये किसका क्यूब होता है? 93 का क्यूब होता है। सभी बच्चे समझ पा रहे हो, बिल्कुल शानदार तरीके से समझ पाएंगे। एक बार सभी लोग जो भी लोग वीडियोस को देख रहे हैं, वीडियो को लाइक करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्दी से आ जाइए। यहां आप देखेंगे आखिरी में चार है, चार देखते ही आप समझ जाएंगे चार किसका क्यूब करने पर आता है। तो ये सारी चीजें मैं आपको बता चुका हूं। चार जो आता है किसका क्यूब करने पर आता है? चार जो आता है मेरे प्यारे बच्चे, चार जो आता है वो चार का ही क्यूब करने पर आता है, क्योंकि चार का क्यूब चौसठ, तो आखिरी में अगर चार आया है तो चार का क्यूब करने पर ही चार आया है। तो आप देखेंगे चार देखते ही आप समझ गए आखिरी में चार आए। पीछे के तीन अंक हमने हटा दिए, ग्यारह सौ चौबीस बचा हुआ है। ये किसका क्यूब करेंगे तो बीच में आएगा तो दस का क्यूब एक हजार, और आपको पता है ग्यारह का क्यूब तेरह सौ इकतीस। तो आप देखेंगे दस और ग्यारह के बीच में आएगा तो छोटा वाला लेना है दस और पीछे कितना आ जाएगा मेरे प्यारे बच्चे? चार आ जाएगा। तो आप देखेंगे एक सौ चार का होता है। बड़ी आसानी से आप लोग कर पा रहे हैं, बहुत सिंपल चीजें हैं, सिंपल तरीके से आप लोग कर रहे हैं। आखिरी में नौ आ रहा है, आप देख जाएंगे नौ किसके लास्ट में आता है, नौ के लास्ट में आता है। पीछे के तीन अंक हटा दिए। बारह सौ पंचानवे किसके क्यूब के बीच में आएगा? तो आप देख रहे हैं दस और ग्यारह के ही बीच में आएगा।
तो ये दस और ये ग्यारह, छोटा वाला नंबर दस आ जाएगा, पीछे नौ आ जाएगा, तो ये एक सौ नौ। मैंने बोला ना एक सेकंड का समय लगेगा बस, एक सेकंड से ज्यादा समय नहीं लगेगा CUBE ROOT निकालने में। उम्मीद है कि ये CUBE ROOT निकालना आपको बहुत आसानी से समझ में आ रहा होगा। आज के बाद कभी भी CUBE ROOT आपका गलत नहीं होगा। इसके साथ साथ CUBE ROOT निकालना तो मैंने आपको बता दिया है। इसके साथ साथ आप क्या करें, एक के क्यूब से तीस तक का क्यूब आप याद कर लें। इतनी चीजें आपको याद होनी चाहिए। अगर आप Maths में कैलकुलेशन स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं तो एक के क्यूब से लेकर तीस तक का क्यूब याद होना चाहिए, एक से लेकर तीस तक का क्यूब आपको याद होना चाहिए, एक से लेकर तीस तक का स्क्वायर आपको याद होना चाहिए अगर Maths की कैलकुलेशन स्ट्रॉन्ग करनी है। कोई भी आपसे पूछे चौदह का क्यूब कितना होता है तो आप बड़ी आसानी से बता सकते हैं कि इतना होता है। तो उम्मीद है कि ये CUBE ROOT वाला वीडियो आपको बहुत पसंद आएगा। तो आप ज्यादा से ज्यादा लोगों में वीडियो को शेयर करिएगा और अपने सभी फ्रेंडों में शेयर करिएगा। जो भी चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए आज का सेशन समाप्त करते हैं। जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, thank you, bye, take care.